नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha सत्य की राह देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. अगले दिन की शुरुआत हो चुकी है। आज से आप हमसे Ghaziabad में मिल सकते हैं। Ghaziabad में मिलने के लिए नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहा है, किसी भी नंबर पर कॉल करिए। सरस्वती औरा महायज्ञ अब संभावित है कि प्रयागराज गंगा यमुना सरस्वती के तट पर आरंभ करें हम, इसकी संभावना बन रही है। तो कोविड का जो भी सिचुएशन बनता है, कोरोना का जो भी सिचुएशन बनता है, उसके हिसाब से आप लोगों के आने की व्यवस्था रहेगी। हम ब्राह्मण पहुंचने का प्रयास करेंगे, वहां पे कल्पवास करते हुए उसके लिए प्रयास किया जा रहा है और देखते हैं ईश्वर की कृपा रही तो सरस्वती औरा महायज्ञ प्रयागराज के तट पर संभव हो सकता है। आप लोग अपना अपना नाम लेकिन लिखवा दीजिएगा। बताएंगे हम आज के AstroQuiz के बारे में, कौन सा वो छोटा सा प्रयोग है जिसे करके आप सब जीत सकते हैं मौका हमसे फोन पर बातचीत करने का। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha, सत्य की राह।
पंचांग पौष माह शुक्ल पक्ष दशमी तिथि शाम चार बज के अड़तालीस मिनट तक, इसके बाद एकादशी का उदय। यो चंद्रमा रहेगा मेष राशि में, नक्षत्र है भरणी, योग रहेगा साध्य, तदनुसार दिनांक 12 जनवरी दिन बुधवार। राहुकाल दोपहर 12 से 1:30 और गुलिक काल सुबह 10:30 से 12। राहु काल में नए और शुभ काम को मत करें, गुलिक काल में जो चाहें आप कर सकते हैं, काम बन जाएंगे। मेष से लेकर मीन तक आइए अब जानते हैं आज की भविष्यवाणी, आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। मेष राशि, पढ़ाई के लिए अनेक अवसरों में से आज कुछ अवसर का लाभ आप ले लेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल नहीं है। बिजनेस में बहुत सारे उठापटक और परेशानियां आपको झेलना पड़ेगा। बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा, शुभता जरूर मिलेगी, आई बाधाओं से बाहर निकलेंगे, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र उलझन पैदा कर रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच स्नेह रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, लाभ लेंगे। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं होगा, कुछ न कुछ चिंताएं बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज बैक की प्रॉब्लम, आंख और हड्डियों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज प्रयोग के तौर पर हल्दी का तिलक अपनी नाभि पर लगाना आपको शुभ मिलेगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत 62। वृषभ राशि, परेशानियों का अंत है, चिंताओं से मुक्ति है। व्यापार तकलीफ दे रहा है, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर उलझन दे रहा है, कुछ न कुछ तनाव बढ़ सकता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति बहुत अच्छी है, गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन है। दाम्पत्य जीवन में तनाव मिल सकता है, कुछ न कुछ कठिनाई के दौर में आ सकते हैं, परेशानियां बढ़ सकती हैं। लव लाइफ आपके लिए बहुत अनुकूल है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ में आई बाधाएं दूर होंगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट और आंख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज वृषभ राशि वालों को? सफ़ेद वस्त्र धारण करना आज शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज किसी भी परिस्थिति से घबराना नहीं है। शुभ रंग सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत उनसठ। मिथुन राशि, पढ़ाई के लिए अवसर मिलेंगे, दोस्त मददगार साबित होंगे, समस्याओं का हल निकलेगा। व्यापार आपके लिए अच्छा है, बिजनेस में आई बाधाएं दूर हो रही हैं, चिंताओं से मुक्ति मिलेंगे। जो बिजनेस में आई बाधाएं थी। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ रहा है, कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, सोच समझकर आपको फैसला लेना होगा। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में समस्याएं बढ़ सकती हैं। सोच जैसे निर्णय लेना है तो किसी बुजुर्ग से पूछ लीजिए। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ सुगम स्थिति रहेगी, अनेक अवसरों का लाभ आपको मिलेगा। लव लाइफ आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और कमर दर्द की शिकायत रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए मिथुन राशि वालों को? प्रयोग के तौर पर सरसों का तेल अपनी हथेली में रखकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। कर्क राशि, शिक्षा के लिए अनेक अवसर मिलेंगे, पढ़ाई थोड़ी सी मुश्किल होगी, अवसरों का लाभ बस ले लीजिए आप। धन की आवश्यकता थी शिक्षा के लिए तो मिल जाएगा। व्यापार कष्ट दे रहा है, बिजनेस में तनाव बढ़ रहा है, प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ेगा, कुछ मुश्किलें अचानक आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में दिक्कतें बढ़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करें। लव लाइफ में उलझन बढ़ सकती है, अचानक कुछ परेशानियां आएंगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट और आंख की समस्या हो सकती है। अगर आप हृदय गति अर्थात ब्लड प्रेशर, रक्तचाप के मरीज हैं, उच्च या फिर निम्न, तो सावधान ज़्यादा रहें। उपाय क्या करना चाहिए? लाल रंग का धागा आज अपने पास रख लीजिएगा। क्या नहीं करना है?
आज किसी अनजान व्यक्ति पर भरोसा नहीं करना है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। सिंह राशि, शिक्षा के लिए अनेक अवसर मिलेंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। व्यापार तकलीफ देगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर अनुकूलता दे रहा है, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र उलझनों में पालेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में दिक्कतें आएंगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा। लव लाइफ बहुत अनुकूल स्थिति में रहेगा, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आंख, लीवर और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए सिंह राशि वालों को? ओम दुम दुर्गायै नमः, इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करिएगा। क्या नहीं करना है आज? काला रंग नहीं पहनना है। बादामी रंग की शुभता में चौंसठ प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, थोड़ा सा टफ सिचुएशन है, शिक्षा की स्थिति में सुधार नहीं होगा, मुश्किलें आएंगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल रहेगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर कुछ तनाव दे रहा है, अचानक से परेशानियां बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में स्थिति सब कुछ सामान्य से बेहतर कर रही है। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की उलझन नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में थोड़ा सा सुधार होगा, मुश्किलों का हल निकलेगा और चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में आंख और कमर में दर्द की शिकायत हो सकती है। कन्या राशि, क्या उपाय करें? ओम गं गणपतये नमः, इस मंत्र का सत्रह बार जाप करिएगा। क्या नहीं करना है आज? अपने बारे में किसी को बताना नहीं है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत उनचास। तुला राशि, मानसिक मुश्किलें आएंगी, पढ़ाई अच्छी नहीं होगी। व्यापार बढ़िया है, अवसर बड़े मिलेंगे, उनका लाभ भी लेंगे। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ेगा, कुछ चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में सुविधाओं का लाभ है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच स्नेह है, एक दूसरे को सपोर्ट करें। लव लाइफ की स्थिति में थोड़ा सा मुश्किल आया है, लेकिन आप उसका हल निकाल लेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आंख और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए तुला राशि वालों को?
तुला राशि वालों को ओम क्लीं चामुंडायै नमः, इसका ग्यारह बार जाप करना है। तुला राशि वालों को शक्ति की शरण में रहना आज, परेशान हो सकते हैं, उद्विग्न हो सकते हैं, अकेलापन महसूस कर सकते हैं। क्या नहीं करना, आज लंबी यात्रा नहीं करनी है। स्लेटी रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, समय आपके लिए अच्छा रहेगा, परेशानियों का अंत होगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल है, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, परेशानियों का हल निकल रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल रहेगा, हर प्रकार की शुभता है, नौकरी में प्रमोशन है। सरकारी क्षेत्र नुकसान देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में चिंताएं बढ़ सकती हैं, कुछ मुश्किलें आएंगी। दाम्पत्य जीवन आपका बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करें। लव लाइफ थोड़ा सा टफ सिचुएशन में डाल रहा है, लव लाइफ के लिए सावधान रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, लीवर और आंख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? ओम अंग अंगारकाय नमः, इसका ग्यारह बार जाप करिएगा। आपके राशीष मंगल का मंत्र है। क्या नहीं करना है? आज उधार देने से बचना होगा। ग्रे कलर शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य है। 12 जनवरी दिन बुधवार, धनु राशि, पढ़ाई में अवसर आज मिलेगा, मित्रों की मदद मिलेगी। आज कहीं नई जगह एडमिशन के लिए विचार कर सकते हैं। व्यापारिक नुकसान से बाहर निकलेंगे, बिजनेस में कुछ बड़ा करने का प्रयास सफल होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, परेशानियों का हल निकलेगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र तनाव दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहें। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह होगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में उलझन बढ़ सकती है, सोच समझकर फैसला लीजिए, कुछ मुश्किलें आएंगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। धनुराशि, क्या उपाय करना चाहिए? माँ दुर्गा को प्रणाम करके घी का एक दीपक तुलसी के नीचे जलाइएगा। क्या नहीं करना है? आज उधार नहीं देना है। शुभ रंग ब्राउन, भाग्य प्रतिशत इक्यावन। मकर राशि, शिक्षा के प्रति जिम्मेदारी का निर्वहन कर लेंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, कहीं रुकावट नहीं है। व्यापार तकलीफ देह रहेगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है, कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, चिंताओं से मुक्ति दे रहा है। सरकारी क्षेत्र उलझन देगा, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कुछ उलझने थी, लेकिन उनसे आपको मुक्ति की संभावना है। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए मकर वालों को?
थोड़ा सा आटा और चीनी उल्टी हथेली में लेकर किसी पौधे के नीचे डालिएगा। क्या नहीं करना है आज? लाल रंग अवॉइड करना है, नहीं पहनना है। नीले रंग की शुभता में बावन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, शिक्षा बहुत अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ाई हो जाएगी। व्यापार की स्थिति ठीक नहीं है, बिजनेस में समस्याएं आ सकती हैं, व्यापारिक दृष्टिकोण से परेशानियां बढ़ रही हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में आई बाधाओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र आप पर भारी पड़ रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ न कुछ मुश्किलें आ रही हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कुछ बाधाओं से आप बाहर निकलेंगे। अचानक से जो उलझने थी वो आज सुलझ जाएंगी। शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में कुंभ राशि वालों को आज माइग्रेन, आंख और दांत की तकलीफ हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? आज कुंभ राशि वालों को किसी जरूरतमंद को कुछ दवा का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज बड़बोला पर नहीं दिखाना है। आसमानी रंग की शुभता में सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। मीन राशि, परिस्थितियां आपके पक्ष में है, पढ़ाई बहुत अच्छी है, मजबूत रहेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा रहेगा, बाधाओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र तनाव देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में उलझने आएंगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच समस्याएं आ सकती हैं, चिंताओं में रहेंगे। लव लाइफ आपके लिए बहुत अनुकूल है, बैलेंस बना रहेगा। वैवाहिक चर्चा में भाग ले सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ा बहुत डाइजेशन, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? आज किसी जरूरतमंद को मौसमी फल का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? जबरदस्ती अपनी बात किसी से साझा नहीं करनी है। ऑरेंज कलर शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। आइए अब जानते हैं आज का bhagyakshar, वो कौन सा अक्षर है जो आपके लिए शुभता का पर्याय बनेगा। bhagyakshar बताएं, लेकिन पहले आज का AstroQuiz. अब बारी है AstroQuiz की, आइए जानते हैं। किस ग्रह की, यही खेल है, किस ग्रह की सकारात्मकता के कारण व्यक्ति पूजा पाठ करने वाला होता है?
वो कौन सा ग्रह है जो अपने पॉजिटिव प्रभाव से किसी को पूजा पाठ करवाता है? कोई पूजा पाठ करता है, बहुत सारे घरों में ऐसा होता है कि दो लोग खूब मंत्र जपते हैं, माला फेरते हैं, भगवान के सामने आधा घंटा पौन घंटा देते हैं, घर में मंदिर बना रखे हैं, बैठ करके खड़े होकर घंटी बजाएंगे, शंख बजाएंगे, और वहीं पर चार लोग हैं जो कान में म्यूजिक लगा करके गाना सुन रहे हैं, रील्स देख रहे हैं, ऐसे तमाम काम कर रहे हैं, उनसे कोई मतलब नहीं है। बहुत सारे घरों में देखे होंगे। तो ये जो पूजा कर रहा है ये किस ग्रह की सकारात्मक प्रभाव की स्थिति है? विकल्प हैं ए सूर्य, बी चंद्र, सी शनि अथवा डी गुरु बृहस्पति। हमें पता है आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं, लेकिन वो उत्तर नहीं है। अब ये कंफ्यूजन है, देखते हैं कौन गेस करता है, सही करता है। सही उत्तर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर दीजिएगा, और ये नंबर आपके लिए है, टेलीग्राम पर भी है, व्हाट्सएप पर भी है। कृपया इस पर कॉल मत किया करिए। और ये नंबर स्टाफ की देखरेख में भी रहता है, तो सोच समझ कर रिप्लाई करिएगा। हमेशा आज एस्ट्रो फ्रेंड ही नहीं रहते हैं, तो भेज दीजिएगा सही उत्तर तुरंत, आपके सामने नंबर फ्लैश हो रहा है। आइए आप जानते हैं आगे आज का bhagyakshar. मेष ज अक्षर, वृषभ ल, मिथुन र अक्षर, कर्क त, सिंह क अक्षर, कन्या ज, तुला द अक्षर, वृश्चिक न, धनु य अक्षर, मकर ग, कुंभ र अक्षर, मीन प। सादे चौकोर कागज पर लाल रंग के इंक वाली कलम से लिखना है, अपने पास रखना है 24 घंटे के लिए। आगे बढ़ते हैं, अब जानते हैं आज की सक्सेस की, और उसके बाद बताएंगे आज के लकी भाग्यशाली विजेता का नाम। पहले आज की सक्सेस की। दो लौंग सर से सीधा वार कर किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। ये आज की सफलता की कुंजी है, करना है और आनंद उठाना है। आगे बढ़ते हैं, अब जान लेते हैं कि किस ग्रह की पीड़ा से डायबिटीज होता है। आपके विकल्प थे ए मंगल, बी शनि, सी शुक्र और डी राहु। सबसे अधिक जो रिप्लाई हमारे पास आया इस प्रश्न के उत्तर के लिए सी शुक्र का आया, क्योंकि गूगल बाबा ने यही बताया। लेकिन क्या यह सही है? नो। ज्यादातर लोग, मोर देन 90% लोग शुगर बोले हैं शुक्र के कारण होता है, लेकिन सच्चाई क्या है? सही उत्तर है ए मंगल। शुगर किस जगह रहता है? शुगर एक इनविजिबल तत्व है जो विजिबल रक्त के अंदर रहता है। तो मंगल अगर पीड़ित है तो शुगर रक्त को ही तो दूषित करता है, तो उसका जो इंपैक्ट है, जो प्रभाव है, जो जड़ में है, जो मूल में है। अभी बिना रक्त का शरीर हो तो क्या उसमें डायबिटीज हो सकता है? नो। रक्त में ही आपके ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाने से ही शुगर होता है। तो किस ग्रह की पीड़ा से शुगर होता है? A Mangal. There is a logic. तो जिसने मंगल सही उत्तर बताया है, ए मंगल पर ताला लगाया है, हमारी तरफ से उनको बिग हैंड, शुभकामनाएं। आइए अब उनसे बात करते हैं।
हेलो।
संजय जी,
हाँ बोल रहे हाँ सर जी।
सं, संजय जी, श्री राधे संतोष संतोषी बात कर रहा हूँ।
श्री राधे सर जी।
कैसे हैं संजय जी?
एकदम ठीक है सर जी। बहुत दिनों से हम राह देख रहे थे आपके कॉल की, मगर आज आ ही गया।
आज आप भाग्यशाली विजेता हैं संजय।
हाँ सर जी,
कैसा लग रहा है सुन करके?
एकदम बढ़िया।
कहाँ से बात कर रहे हैं संजय आप?
मैं महाराष्ट्र पीपलगांव राजा बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट से बात कर रहा हूँ, विदर्भ से।
अच्छा अच्छा, बुल्ढाना महाराष्ट्र से।
हाँ।
संजय जी, आपने बिल्कुल सही उत्तर दिया, शुगर मंगल की पीड़ा से संभव होता है।
हाँ सर।
तो कैसे जाना आपने?
गुरु जी जैसा कि मंगल अ, अ, मतलब जैसे ब्लड का कारक मतलब रंग ला, लाल है, उस हिसाब से मैंने जज करके लगा दिया है।
अच्छा, मंगल ब्लड का कारक है, रंग लाल है, तो मंगल की वजह से शुगर हो गया।
हाँ।
<laughs>
हाँ। <laughs> वो दिनों से आपके जैसे जो आप बताते ना, जैसे मालूमात देते, डिटेल्स देते, वो हिसाब से दिमाग में आ गया तो बोल दिया बस।
हाँ, नहीं, उत्तर तो आपने बिल्कुल सही दिया है। मंगल ब्लड का कारक है, ये भी सही बताया।
हाँ।
बस इसमें इतना और जोड़ दीजिए कि शुगर ब्लड में ही तो होता है।
हाँ, वही वही वही।
शुगर ब्लड में ही तो होगा।
गुरु जी आपने बहुत दफा बोला था कि जैसे ब्लड का कारक मतलब मंगल ही मंगल ही रहता है, वो हिसाब से।
हाँ हाँ, नहीं, उतना तक तो आपने बिल्कुल ठीक बताया, इसमें दो राय नहीं है।
हाँ हाँ।
और शुगर जो होता है ब्लड में ही होता है, ब्लड में ही शर्करा की मात्रा होती है।
आपका
तो शुक्र की पीड़ा से नहीं होता है, मंगल जब पीड़ित होगा तो उसमें इसकी मात्रा बढ़ जाएगी।
हाँ बरोबर हाँ। बरोबर।
शुक्र तो शुगर का कारक है, जो उसमें अंदर मिठास है, लेकिन पीड़ित तो मंगल हुआ तो उसमें मिठास की मात्रा बढ़ा लिया और उसकी वजह से शुगर जो है डायबिटीज हो जाता है।
हाँ हाँ। हाँ।
हाँ।
बहरहाल जीत गए आज आप, भाग्यशाली बन गए। क्या करते हैं संजय आप?
गुरु जी वही बात पूछने की थी कि जैसा कि जैसा आर्थिक मतलब फाइनेंशियल प्रॉब्लम बहुत मतलब कमजोर है, वो हिसाब से हमें वही सवाल।
अभी क्या करते हैं आप?
अभी फिलहाल तो सर जी एकदम खाली है। बहुत दिनों से हम अपने यूट्यूब पर भी किए थे प्रोसेस, मतलब ट्राई किए थे, मगर कुछ नंबर नहीं लगा था।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म,
फेसबुक पे लाइव आते थे ना आप साढ़े ग्यारह बजे, साढ़े दस बजे।
हाँ हाँ, जब लाइव आता था।
हाँ हाँ, तो, तो उसमें कुछ सिलेक्ट नहीं हुए थे हम,
हम्म, हम्म,
तो सोचा आज हो जाएगा, मगर हो ही गया आज।
बिल्कुल संजय जी, आप बिल्कुल सेलेक्ट हो गए, भाग्यशाली बन गए आज आप। और मैंने देखा बहुत शिद्दत से आपने पहले दिन से लगभग आपने एक बारह से आपने शुरू किया था देना।
हाँ। हाँ हाँ। सोचा ट्राई करो, लगेगा लगेगा नहीं लगेगा, ट्राई करने में क्या हर्ज है, करके देखा, हो गया।
एक बारह, फिर आठ बारह, दस बारह, बारह बारह, पंद्रह बारह, सोलह बारह, सत्रह अट्ठारह, उन्नीस, इक्कीस, चौबीस, एक जनवरी और एक जनवरी के बाद फिर बुधवार और फिर ये लगातार ये 11 जनवरी।
हाँ। हाँ हाँ गुरु जी, मगर वो दो तीन मतलब अभी आपने किया तो सिलेक्ट, मगर फोटो नहीं भेजने की वजह से रह गया था मेरा।
<laughs> हाँ, फोटो नहीं भेजने से फिर मैं उसको ड्रॉप कर देता हूँ।
हाँ हाँ हाँ, तो मैंने आज फोटो भेज दिया।
अब आज देखिए फोटो भी भेजा था, उत्तर भी सही था, सिलेक्शन हो गया।
हाँ गुरु जी, हुआ है।
बताइए किसके बारे में जानना, डेट ऑफ बर्थ बताइए संजय।
गुरु जी खुद के बारे में जानना था। नौ, मेरी डेट ऑफ बर्थ है नौ छः उन्नीस सौ इक्यानवे।
लाइन पे रहिए आप। नौ छः इक्यानवे, टाइम बताइए।
शाम को सात बज के छियालीस मिनट।
सात बज के
छियालीस minute.
Forty six.
Forty six P M.
कहाँ का जन्म है?
Pipalgaon Raja, Pimpalgaon Raja, Maharashtra,
district Buldhana.
District Buldhana.
नौ जून 91 शाम को सात फोर्टी सिक्स बुल्ढाना।
Buldhana.
और आपका धनु लग्न है, मेष राशि है, चंद्रमा की दशा है। चंद्रमा आपके आठवें के स्वामी हैं, जहां बृहस्पति, शुक्र और नीच का मंगल बैठा है।
हाँ। हाँ।
कुंडली पीड़ित है भैया। 2026 तक अभी आपको रोज कुआं खोदना है, रोज पानी पीना है।
हाँ गुरु जी एकदम सही है।
हाँ, बहुत मेहनत करना पड़ेगा। कई बार तो जिंदगी ऐसे लगेगा कि क्यों पैदा हो गए।
हाँ एकदम सही बात।
और इसी के साथ साथ यह दोष बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा,
हाँ।
यह दोष बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और बहुत सोच समझ करके आपको निर्णय लेना होगा।
गुरु वैसे मैं सर मतलब डिप्लोमा हुआ इलेक्ट्रिकल का तो विदेश जाने का भी सोच रहे थे मगर वो रह गया सोच रहे थे मगर ऐसे मिस हो गया।
नहीं जा पाएंगे, नहीं जा पाएंगे। आप कोई भी ऐसा काम विचार करिए
नाइन्टी नाइन परसेंट से हम्म,
जिस काम में पसीना बहुत बहता हो, ऐसा काम जो मजदूरी जैसा लगता हो,
अच्छा।
हुनर वाला काम, इलेक्ट्रॉनिक का काम, मोटर बाइंडिंग का काम, इस तरह के काम में आपको ये मजबूती देगा।
हाँ।
चंद्रमा के लिए पूर्णिमा का व्रत करिए, नॉनवेज एकदम छोड़ दीजिए, स्त्रियों का सम्मान करिए।
नॉनवेज गुरु जी आपके कहने से तीन मतलब तीन अभी तीन साढ़े तीन साल हो गए एकदम बंद ही है आपके हर प्रोग्राम के हिसाब से।
वाह, तालियां आपके लिए। और हमारे दर्शकों को भी बताइए और मराठी में बोल के बताइए कि मराठी में बताइए कि नॉनवेज नहीं खाना चाहिए, नॉनवेज खाने से नुकसान होता है।
अं, माझा जो म्हणजे आपला गुरुजी आपला जो प्रोग्राम होता ना मी दोन जवळपास दोन हजार तेरा पासून पाहता जसं पेजवरती लाईव्ह ओके वरती येत होते ना प्रोग्राम एक तासाचा.
हम्म
तर त्याच्यामध्ये मी म्हणजे खूप म्हणजे खूप वेळा पाहिलं होतं. <clears throat> त्यापासून म्हणजे विचार केला दोन हजार सोळा सतरा पासून म्हणजे सोडून दिलं.
हम्म
म्हणजे नॉनव्हेज तुम्ही सांगितलं होतं ना की जसं की म्हणजे आपले चिकन वगैरे मटन वगैरे जे खाण्यामुळे जे म्हणजे उपाय कुठलाही काम करत नाही.
ओहो वाह,
तर त्याच्यामुळं त्याच्यामुळे म्हणजे बंदच करून टाकलं. म्हणजे म्हणजे उपाय मला म्हणजे कार्यान्वित व्हायला लागले म्हणून मी ते सोडूनच दिलं. त्याच्यानंतर मग म्हणजे बंदच केला. आता जवळपास आता आता सध्या पण बंदच आहे एकदम.
बहुत बढ़िया। ये बताइए दर्शकों को कि नॉनवेज छोड़ने के बाद आप कितना अच्छा महसूस करते हैं।
अभी तो फिलहाल इतना मतलब <laughs> टाइमिंग डिफिकल्ट है फिर भी एकदम अंदर से ऐसा ऐसा लगता है कि एकदम एकदम पॉश एकदम फिर लगता है इतना कुछ होगा ऐसा लगता है कि कुछ ही नहीं हुआ अभी भी।
मैं खुद अ, संजय, मैं बताऊं संजय, मैं शॉक्ड हूं कि इस तरह की दशा में आप कितने पॉजिटिवली हमसे बात कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
मतलब अष्टमेश की दशा है, अष्टम भाव में आपकी नीच का मंगल बैठा है, वहां बृहस्पति बैठा है, वहां शुक्र बैठा है, धनु लग्न आपका है और धनु लग्न में अष्टमस्थ अष्टमेश की दशा हो और व्यक्ति मतलब हैप्पी है, ये बड़ी बात है।
एकदम हाँ। हाँ। हाँ गुरु जी एकदम मतलब अ, मैं एस्ट्रो लाइन में मतलब अ, मतलब भरोसा किया मतलब 99% से मैं बहुत मतलब डिप्रेशन में गया था उसके बाद में मैं वापस आ गया।
वाह, बहुत अच्छा,
तो ये मैं मैं खुद मैं मतलब मेरा खुद का एक्सपीरियंस है कि वापस आना नामुमकिन है फिर भी मैं वापस आ चुका हूँ। <laughs> आपकी मेहरबानी है।
मुझे मालूम है, मुझे पता है। बहुत बढ़िया, good good, very nice, very nice, बहुत अच्छा संजय, और बहुत अच्छा, बहुत अच्छा संजय।
<laughs> तो आपकी मेहरबानी है वो chicken वगैरह बंद कर दिया घर के बोलते थे कि क्यों छोड़ दिया। हाँ हाँ
और हम बाकी दर्शकों से भी अनुरोध करेंगे कि बिल्कुल नॉनवेज में कुछ नहीं रखा है, प्लीज़ आप सब लोग शाकाहारी हो जाइए। संजय की तरह हमने लाखों लोगों से नॉनवेज छुड़वाया है और सभी दर्शकों से हाथ जोड़ के प्रार्थना कि आप लोग please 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 nonveg छोड़िए।
हाँ। ji Guru ji जी.
ठीक है, तो संजय, संजय अब आप पूर्णिमा का व्रत करेंगे और स्त्रियों को सम्मान दे करके स्त्रियों को कुछ मतलब उनको खाने पीने की चीज़ पूर्णिमा को दे सकते हैं।
उसका तो वो हाँ। ठीक है सर।
ठीक है ठीक है।
और बड़ों का आशीर्वाद लीजिए, जिंदगी पलटेगी।
हाँ हाँ।
2026 तक किसी तरह झेल जाओ, उसके बाद सब कुछ बहुत अच्छा होगा संजय।
ठीक है ठीक है गुरु जी
ठीक है, ठीक है संजय, श्री राधे, खूब अच्छा लगा बात करके।
श्री राधे श्री राधे गुरु जी thank you.
श्री राधे। आप भी इंतज़ार मत करिए, नंबर आपके सामने है, अभी भी आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, तुरंत अपना सही उत्तर। मुलाकात करिए Ghaziabad में। बात कर लेते हैं आज का आयुष्मान भव। किसी जरूरतमंद को भोजन करा के 5 बच्चों की शिक्षा में मदद करना है। ये आज का आपका प्रयोग है जो पूरे वर्ष आपको चैतन्य रखेगा, मजबूत रखेगा। और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, दिनांक 12 जनवरी को एक माला गायत्री मंत्र पति पत्नी बैठकर जाप करें और किसी कन्या के विवाह में मदद कर दें। बस, बहुत बहुत आभार आप लोग का प्यार बनाए रखने के लिए। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना खुश रहें, प्रसन्न रहें, अपना प्यार देते रहें। Thank you so much. और हाँ, सरस्वती औरा महायज्ञ अब प्रयागराज में होने की संभावना बढ़ गई है। रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। आपको मात्र 5 मिनट के लिए आना है अपने उस बच्चे को लेकर जो बच्चा पढ़ने से जी चुराता है, जिस बच्चे की मेधा शक्ति कमजोर है। और ये अनुष्ठान अब 5 दिवस में भी कन्वर्ट हो जाएगा। जी हाँ, 5 दिन लगातार सरस्वती द्वादश नामावली मंत्र का जाप। सोचिए आप, बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ा इवेंट है, करवाने जा रहे हैं, आप लोग आ सकते हैं। बसंत पंचमी को पूर्णाहुति होगी, 1 से आरंभ होगा, 1 2 3 4 5, 5 तारीख को पूर्णाहुति बसंत पंचमी के दिन गंगा स्नान के बाद प्रयागराज में होने की संभावना प्रबल, 1-2 दिन में कंफर्म हो जाएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।